हेलो दोस्तों, welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो जो है वो बहुत ही खास होने वाली है उनके लिए जो यहाँ पे आर्मी में जो है वो भर्ती होना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इंडियन आर्मी ने जो है वो अनाउंस किया है अग्निवीर प्रोग्राम, जो कि यहाँ पे चार साल का होता है। तो इस अपडेट में इसके रिगार्डिंग सब कुछ आपके साथ डिटेल्स में शेयर करने वाला हूँ, जैसे कि यहाँ पे पोस्ट क्या रहने वाली है, एजुकेशन क्वालिफिकेशंस यहाँ पे क्या रहेगी, एज लिमिट क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, Exam पैटर्न क्या रहेगा और वगैरह बहुत सारी चीज़ इसके अलावा भी यहाँ पे आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और लास्ट में आपको बताऊंगा कि यहाँ पे सैलरी कितनी मिलेगी और इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, बीच में से जो है वो स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे पोस्ट के बारे में। तो यहाँ पे दो पोस्ट हैं, इस एक है आपकी मैट्रिक रिक्रूट और सेकंड पोस्ट है सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट। ओके, खाली यहाँ पे आपको दो डिफरेंस देखने को मिलेंगे। एक है डिफरेंस यहाँ पे क्वालिफिकेशन के लिए और दूसरा डिफरेंस यहाँ पे Exam जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर है और Exam पैटर्न है उसमें। ओके, बाकी सब जो कंडीशंस वगैरह जो सब डिटेल्स है वो सब यहाँ पे सेम रहने वाली है। तो दोस्तों फर्स्ट पोस्ट के बारे में बात करेंगे जो है मैट्रिक रिक्रूट। ओके, तो इसमें आपका जैसे कि आपको बोला है मैट्रिक रिक्रूट, तो इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आपका रहेगा वो मैट्रिक पास रहेगा, यानी आपने अगर इसमें टेंथ पास किया है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, इस पोस्ट में अप्लाई कर सकते हो। सेकंड पोस्ट है यहाँ पे आपकी सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट। ओके, तो उसमें यहाँ पे आपको ट्वेल्थ पास एलिजिबल है। अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है मैथ्स एंड फिजिक्स से और आपके इसमें मिनिमम फिफ्टी परसेंट है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। इसमें सेकंड ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दोस्तों अवेलेबल है। अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया है, ओके, तीन साल का डिप्लोमा आपने किया है यहाँ पे mechanical, electrical, automobile, computer science, instrumentation technology, information technology, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, एलिजिबल हो। इसमें भी आपको मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। थर्ड ऑप्शन भी इसमें अवेलेबल है। आपने अगर दो साल का वोकेशनल कोर्स किया है विद नॉन वोकेशनल सब्जेक्ट जैसे कि फिजिक्स और मैथमेटिक्स हो गए, तो इसमें भी आपके अगर फिफ्टी परसेंट आपके मार्क्स है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे एज लिमिट के बारे में, तो दोनों की एज लिमिट यहाँ पे सेम रहने वाली है। फर्स्ट नवंबर 2003 से लेके थर्टी अप्रैल 2007 तक अगर इसके दरमियान आपका अगर डेट ऑफ बर्थ आता है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। बात करेंगे यहाँ पे मैरिटल स्टेटस के लिए, तो यहाँ पे आप अनमैरिड होने चाहिए। यहाँ पे फर्क नहीं पड़ता आप अगर मेल कैंडिडेट हो या फिर फीमेल कैंडिडेट हो, यहाँ पे आपको अनमैरिड होना है, तभी आप यहाँ पे एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। बात करेंगे यहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ सर्विस, तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि चार साल की ये जो है वो सर्विस रहती है, चार साल तक ही होती है, इसके बाद आगे जो है वो कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि आपका टाइम जो है वो एक्सटेंड होगा। लीव के बारे में बात करें तो यहाँ पे तीस दिन ओके लीव्स मिलती है पर ईयर। इसके अलावा आपको यहाँ पे सिक लीव्स जो है वो प्रोवाइड की जाती है, ओके, जो मेडिकल सर्विस होती है उसके दौरान। Pay allowance and allied benefits यहाँ पे थर्टी थाउजेंड पर मंथ आपको यहाँ पे मिला जाता है। ओके, तो इसका आपको जो पूरा ब्रेकआउट है वो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको शो हो जाएगा। दोनों के लिए सेम है। आप एम, आप जो है वो एमआर के लिए पोस्ट के लिए अगर अप्लाई कर रहे हो या फिर आप यहाँ पे एसएसआर के लिए अप्लाई कर रहे हो, यहाँ पे दोनों के लिए जो आपका पे आउट है वो यहाँ पे सेम रहने वाला है। फर्स्ट ईयर में आपको यहाँ पे थर्टी थाउजेंड मिलेगा, second thirty three thousand, third year में यहाँ पे थर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फोर्थ ईयर में आपका यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड मिलेगा, जिसमें आपको इन हैंड जो है वो आपको यहाँ पे सेवेंटी परसेंट, ओके, जो भी यहाँ पे आपका ये जो अमाउंट दिया है इसका आपको इन हैंड सेवेंटी परसेंट मिलेगा और थर्टी परसेंट जो है वो कॉर्पस अग्निवीर कॉर्पस फंड में कंट्रीब्यूट होगा। उतना ही परसेंट जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से भी यहाँ पे कंट्रीब्यूट होगा। जो आप ये चार साल जब कंप्लीट करते हो उसके बाद यहाँ पे आपको एक अग्निवीर कॉर्पस फंड के तौर पे आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा ये जो है वो पैकेज भी है, सैलरी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी मिल जाने वाली है और यहाँ पे आपको ये जो लास्ट में ये जो कवर मिलेगा उसका अमाउंट भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे आपको life insurance cover, death compensation, disability compensation भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। फिर आपका नेवल पेंशन रेगुलेशन ग्रेचुइटी है, रिलीज एट ओन रिक्वेस्ट। फिर आपका एक्स सर्विसमैन स्टेटस के लिए यहाँ पे नोट दिया गया है कि अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो यहाँ पे आप एलिजिबल नहीं हो, अप्लाई नहीं कर सकते हो। इसके अलावा बहुत सारी कंडीशंस और बहुत सारी जो है वो इन्फॉर्मेशंस यहाँ पे इनके एंड से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी इनकी नोटिफिकेशन में। तो दोनों की जो है नोटिफिकेशन अलग है। जो एमआर की जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है, यानी एमआर की जो पोस्ट है और जो आपका एसएसआर को जो पोस्ट है, दोनों की अलग-अलग यहाँ पे नोटिफिकेशन रहने वाली है। इन दोनों की नोटिफिकेशन में आपको यहाँ पे हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों की लिंक ऐड कर दूंगा, वहाँ पे जाके आप इसके रिगार्डिंग फुल डिटेल्स ले सकते हो। आगे यहाँ पे बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, तो दोनों का यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर जो है वो अलग रहने वाला है। फर्स्ट बात करूंगा यहाँ पे एमआर, ओके, जो मैट्रिक रिक्रूट है उसकी जो, जो आपका जो स्टेज रहने वाला है, फर्स्ट स्टेज में आपका यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम रहेगा जिसमें आपके 50 क्वेश्चंस रहेंगे, वो 50 मार्क्स के। आगे यहाँ पे द क्वेश्चन जो है वो दो लैंग्वेज में आपको देखने को मिलेगा, Hindi as well as English. ये जो क्वेश्चन रहेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसमें जो है वो दो सेक्शंस होंगे, एक सेक्शन होगा आपका साइंस एंड मैथमेटिक्स का और दूसरा सेक्शन यहाँ पे General Awareness का रहने वाला है। तो इसका जो स्टैंडर्ड रहेगा पेपर का वो आपका टेंथ के बेसिस पे आपका ये पूछा जाएगा, यानी आपका ये जो भी टेंथ के नॉलेज के बेसिस पे आपको इसमें क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब इसका अगर आपको सिलेबस और सैंपल पेपर्स अगर आपको चाहिए इसकी एग्जाम के, तो इस आ, आपको यहाँ पे एक लिंक मिल जाएगी। ओके, एक वेबसाइट है join, join Indian navy dot G O V dot in पे जाके, और एक दूसरा यहाँ पे पोर्टल है Agniveer navy dot C D A C dot in पे जाके इनके आप चाहो तो सैंपल पेपर्स और सिलेबस जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो इसका जो ड्यूरेशन जो रहने वाला है, यानी आपको इस पेपर के लिए 30 मिनट मिलेंगे, 30 मिनट में आपको ये पूरा पेपर जो है वो कंप्लीट करना होगा। अच्छा, अब बात करेंगे यहाँ पे पेनल्टी की। तो इसमें जो अगर आपका कोई भी आंसर यहाँ पे रॉन्ग जाता है तो आपको 0.25 मार्क्स यहाँ पे डिडक्ट किया जाएगा। एमआर की जो है उसमें स्टेज वन में इसकी बात हो गई। अब स्टेज टू की बात करेंगे जो है पीएफटी रिटन एग्जामिनेशन और रिक्रूटमेंट मेडिकल। यहाँ पे फर्स्ट है पीएफटी यानी फिजिकल फिटनेस टेस्ट, जिसमें आपका दोनों का यहाँ पे बात करेंगे, अगर बात करें एमआर की जो पोस्ट है या फिर एसएसआर की जो पोस्ट है, ये जो है ये दोनों में कॉमन है। फिजिकल फिटनेस टेस्ट, ओके, ये मैंडेटरी है और दोनों में कॉमन है। इसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए जो है वो एक रनिंग यहाँ पे एक रेस होगी। ओके, तो 1.6 किलोमीटर का ये रन होगा जिसको आपको यहाँ पे कंप्लीट करना है। मेल Candidates के लिए 6 मिनट 30 सेकेंड और फीमेल Candidates के लिए यहाँ पे 8 मिनट्स। अब उसके बाद यहाँ पे स्क्वाट्स होंगे जिसको कहा जाता है उठक बैठक, जो मेल्स के लिए यहाँ पे 20 है और फीमेल्स के लिए 15 है। पुशअप्स है यहाँ पे 15 फॉर मेल्स एंड फीमेल्स के लिए 10 और बेंट नी सिटअप्स है 15 मेल्स के लिए और यहाँ पे आपकी फीमेल Candidates के लिए 10। इसके बाद एडवाइजरी है कि प्रोफिशिएंसी इन स्पोर्ट्स होना चाहिए, स्विमिंग और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज जो है वो इज डिजायरेबल. अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे जो एसएसआर की जो पोस्ट है उसकी जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसके बारे में। तो स्टेज वन में यहाँ भी आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देखने को मिलेगा, ओके, जिसे इंडियन नेवी एंट्रेंस टेस्ट बोला गया है। यहाँ पे आपके 100 क्वेश्चंस होंगे 100 मार्क्स के। यहाँ पे ये भी दो लैंग्वेज में जो है वो कंडक्ट किया जाएगा, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप जो चाहो यहाँ पे दे सकते हो। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, इसमें 4 सेक्शन होंगे, इंग्लिश, साइंस, मैथमेटिक्स और General Awareness. अब यहाँ पे जो स्टैंडर्ड जो होगा क्वेश्चन पेपर का वो टेन प्लस टू के माध्यम से होगा, यानी ट्वेल्थ का जो बेसिस का जो यानी ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड का यहाँ पे आपको पेपर जो है वो क्वेश्चंस और वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये जो क्वेश्चंस जो होंगे उस लेवल के ट्वेल्थ लेवल के यहाँ पे आपको पूछे जाएंगे। इसके बाद इसके भी सिलेबस और सैंपल पेपर्स अगर आप चाहो इसके Exam के रिगार्डिंग तो आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। जो मैंने जो वेबसाइट दी थी और एक जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल जो दिया था इनका, वहाँ पे जाके join Indian navy dot G O V dot I N और एक है आपका Agniveer navy dot C D A C dot in, इस पे जाके आप सिलेबस और यहाँ पे सैंपल पेपर्स डाउनलोड कर सकते हो। अब इसकी पेपर, ये जो पेपर वन रहेगा, ये कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट है, इसके लिए आपको एक घंटा यहाँ पे मिलेगा। अब यहाँ पे आपका इसमें भी डिडक्शन रहेगा, पेनल्टी रहेगी रॉन्ग आंसर के लिए, तो यहाँ पे पॉइंट टू फाइव मार्क्स आपके जो है डिडक्ट किए जाएंगे अगर आपने यहाँ पे आंसर कोई रॉन्ग दिया है। एग्जामिनेशन फीस दोनों के लिए सेम रहने वाली है, 550 रुपीज़ आपको यहाँ पे पे करना होगा by using Visa, Master, RuPay, credit और डेबिट कार्ड और यूपीआई। नेक्स्ट है आपका स्टेज 2। अब इसमें भी मैंने जैसा बोला आपको यहाँ पे पीएफटी रहेगा, रिटन एग्जामिनेशन रहेगा और रिक्रूटमेंट मेडिकल यहाँ पे रहेगा। तो यहाँ पे फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा जिसमें सभी चीज़ यहाँ पे जो एमआर के लिए थी, एमआर की पोस्ट के लिए थी, वही एसएसआर की पोस्ट के लिए भी यहाँ पे सेम देखने वाला है। तो यहाँ पे जेंडर जो है वह 1.6 किलोमीटर का रन रहेगा, दोनों के लिए सेम जो टाइम है उसमें जो था वो भी इसमें सेम रहेगा। उठक बैठक, पुशअप्स और बेंट नी सिटअप्स जो भी थे वो इसमें नंबर सेम रहेंगे। इसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और फिर मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी और उसके ही बेसिस पे यहाँ पे आपका डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों अब बात करेंगे यहाँ पे फाइनल रिक्रूटमेंट मेडिकल। तो फाइनल रिक्रूटमेंट मेडिकल एग्जाम होगा सभी सेलेक्टेड Candidates का यहाँ पे, जो कि कंडक्ट करेगा आईएनएस चिल्का। ओके, तो वहीं पे जाके आपका ये फाइनल रिक्रूटमेंट मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। फिर उसके बाद अगर उसे आप क्वालिफाई कर लेते हो तो यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो गया पक्का। मेडिकल स्टैंडर्ड्स की कुछ कंडीशंस है जो दोनों के लिए अप्लाई होती है, तो यहाँ पे आप इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाके जो है वो सभी चीज़ यहाँ पे पढ़ सकते हो। अब बात आती है यहाँ पे कि अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पे for this entry the candidates can apply online only on the website Agniveer navy dot C D A C dot in in from 13 मई से लेके 27 मई तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। ओके, तो थर्टींथ मई से 27 मई तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसकी लिंक जो है, जो आपकी यहाँ पे एप्लीकेशन लिंक जो है वो यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा, वहाँ पे जाके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इसमें Exam है, तो यहाँ पे आप अगर Exam की Preparation करना चाहते हो तो आप All in One Notes में एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको ये सभी कंटेंट मिलेगा जो यहाँ पे शो कर रहा होगा स्क्रीन पे। इसके अलावा आपको और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि 5000 क्वेश्चन आपको इसमें जीके के मिलेंगे और Current Affairs के क्वेश्चन भी यहाँ पे आपको मिलेंगे। इसके अलावा ये जो आपका All in One Notes है ये आपको हेल्प करेगा सभी तरह की Government Exams में। तो दोस्तों इसकी लिंक भी आपको जो है वो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप चाहते हो एनरोल करना तो जल्दी से चेकआउट कर लो, Special Offer भी यहाँ पे चल रहा है। तो दोस्तों और इन्फॉर्मेशन आप अगर आप इस अपडेट के रिगार्डिंग चाहते हो तो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाके ले सकते हो। तो दोस्तों ये पूरी अपडेट जो है इस पे हमने ये वीडियो बनाई थी। I hope कि आपको सब कुछ चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। फिर भी यहाँ पे अगर आपको कुछ क्वेरी आती है तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, जो यहाँ पे आर्मी लवर है उनको ज़रूर से शेयर कर देना। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे विजिट किए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।